यमुनानगर में हरियाना विधान सभा के उपाध्यक्स रणवीर सिंग गंगवा ने कहा कि सरकार द्वारा पंचैती राज संस्थाओं के चुनावों में बीसी ए वर्ग को आठ परतिशक आरक्षन देने के निर्ने से समाज की हिस्सेदारी बढ़ेगी सरपंच पद से लेकर ब्लोक समीती वजिला परिस्द के सदस्थ चुनने का पिछड़ा वर्ग को मोका भी मिलेगा इसलिए पिछड़ा वर्ग समाज के विभिन संगठनों की ओर से आगामी 29 नवंबर को हिसार के पुरान राजकिये कोलेज मैदान में पिछड़ा वर्ग समान समारों का आयोजन किया जाएगा इस समारो में पिछड़ा वर्ग समाज के लोग हर्याना के मुख्यमंतरी मनोहरलाल का अभी नंदन करेंगे इस कारेकरम को लेकर पिछड़ा वर्ग के लोगों में भारी उसा है यमना नगर से न्यूजबन हर्याना के लिए हारीश कोहली की रिपोर्ट कि पिछला वरक के जो लोग हैं जिसमेंने पहले कहा वो सारे के सारे हाथ से काम करने वाड़ होगा है एक समश्याएं उन लोगों की है और आज हमारा सुभागय है कि जो हर्याना प्रदेश का नेतरतव हमारे जो मुख्या है वह ऐसे हैं जिनकी सोच ही है कि जो वन्चित वरक के लोग हैं उनको भी आगे लाए जाए उनको मुख्यधारा में लाया जाए और हर वरक को साथ लेकर के साथ चले तो उनकी चाहे अलग अलग कास्ट वाइज भी काफी दिखते हैं चाहे अगर मैं कुमार समाज की बात करूं तो कोई जबिनों की दिक्त है जो बरतन बराने है वो उनके बिल जादा आते हैं क्योंकि हाथ से काम करने वाड़े लोग है इसलिए उनको दिक्कत और प्रिशानिया है इसी तरीके से चैलों के अंदर सरलिकरन की बात हो ताकि वो लोग अपनी आजीविका चलास के अनेक तरह की दिक्कत प्रिशानिया है इसलिए जहां इ आरक्षन दिया है मैं यह कहूंगा कि जो बैकवर्ड क्लास के लोग है उनको एक राजनतिक आरक्षन की सुरुवात करने का काम हमारी पार्टी ने आदरी मनहुरला जी ने करने का काम किया उसी के लिए आज हम इकटे उपर के और मानने मुख्यमत्री मोदे का धन्यवाद क देखे लिए चुनाव है यह बात बात वोट वेंग की नहीं होती स्वाल यह होता है कि जिन लोगों की पचास सलों से मां थी आप अपने जिले के उपर का आएक आंकलन करके बता देजिए कि कितनी बिस्टी के यहां सरपंच है कितने जिला प्रिजित के मेंबर हैं कितने प पारिटी की यह सोच है आदिने मनहुरलाल जी की यह सोच है कि सरकारी सेवाव का अलाब अंतिम वेक्ति तक पहुंचे और जब तक हमारा जो कोई भी स्वाज है चाहे मारा गाव है चाहे मारा शहर है पूरे शत्तिस ब्रादरी से को मिलकर के बनता है इसलिए उसके अंदर के अंदर भी हर किसी का योगदान होता है इसलिए जो संख्या के आदार पर या जो संटित नहीं होते या फाइनेंशल तोर पर मजबूत नहीं होते तो उनको रिजरेशन के तहत उनको ले करके उनको भी प्रतिनतव दिया जाता है